जब चीनी यात्री ह्वेनसांग भारत भ्रमण पर आया तो उसने राजधानी कन्नौज का वर्णन किया है। उसने अपनी पुस्तक में ऊंची ऊंची अट्टालिकाओं व जगमगाते कन्नौज की खूबसूरती के बारे में वर्णन किया है। कहाँ है वो कन्नौज? ऐसा अनुमान है कि छठी शताब्दी का कन्नौज शहर के नीचे दबा पड़ा है। सोचा हर्ष की पहली राजधानी kurukshetra के थानेश्वर में किले की जानकारी ली जाए। इससे शायद कन्नौज के किले की भव्यता का अंदाजा लगाया जा सके। ये है थानेश्वर का किला। टीले पर एक किलोमीटर लंबाई, 750 मीटर चौड़ाई व लगभग 15 मीटर गहराई में स्थित है। संपूर्ण किला लाखोरी ईंट गारे चूने की जुड़ाई से बना है। किले का आर्किटेक्चर व डिजाइन रक्षात्मक बनाया गया सा प्रतीत होता है। कंस्ट्रक्शन अधूरा छोड़ा गया लगता है। राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित होना एक कारण हो सकता है। किले में एक सुरंग भी है। किले में दरवाजों की ऊंचाई चार फीट के लगभग होगी। ये सुरक्षा की पुरानी युक्ति है। कमरों में सीढ़ियां होना समझ से परे है। गेट का आकार यूनिक है। एक कैंपस है जिसमें तीन और कमरे बने हुए हैं, बीच में मैदान छोड़ा हुआ है। किले में पानी के लिए एक कुआं भी है। खुदाई में प्राप्त आर्टिफैक्ट्स को एक म्यूजियम में सजाया गया है। गुप्तकालीन व हर्षकालीन मूर्तियां म्यूजियम में सजाई गई है, जो देखने योग्य है। कन्नौज में भी ऐसा किला शहर के नीचे दबा पड़ा होगा। कन्नौज में जगह जगह मूर्तियां व सिक्के प्राप्त होते रहते हैं। मूर्तियां कन्नौज के हर घर में ड्राइंग रूम की शोभा बढ़ा रही है। जुताई के समय खेत खलियानों में सिक्के प्राप्त होते रहते हैं। विडंबना देखिए, कन्नौज में अभी तक कोई म्यूजियम ही नहीं है। एक अनुमान के अनुसार बेशकीमती मूर्तियां व सिक्के विदेश भेजे जा चुके हैं। जरूरत इस बात की है कि हिंदू सम्राट हर्ष की धरोहरों को संजोया जाए। मुझे मालूम है कन्नौज की छिपी धरोहरों को बचाने व सामने लाने का प्रयास किया गया है, जिस पर हम एक पोस्ट पहले ही ला चुके हैं। अगर कन्नौज में हर्ष को एक्सप्लोर किया जाए तो इससे प्राप्त सामग्री में थानेश्वर जैसी प्राप्तियां ही होंगी। अपनी अगली पोस्ट में हम खुदाई से थानेश्वर में प्राप्त मिट्टी के बर्तन, मूर्तियों आदि के बारे में बात करेंगे।